संसाधनों का प्रबंधन क्यों किया जाना चाहिए? देखिए, हमें सभी संसाधन पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं होते हैं। ऐसा नहीं है कि जितने भी संसाधन हमें जरूरी है या फिर हमारे पास मौजूद हैं उसका भंडार बहुत ज़्यादा हो। ये सभी के पास सीमित मात्रा में ही होते हैं, इसीलिए इन्हें व्यर्थ प्रयोग करके गंवाना नहीं चाहिए, ज़्यादा खर्चा नहीं करना चाहिए। संसाधनों को यदि उचित प्रकार से व्यवस्थित किया जाए, मतलब सही तरीके से खर्च किया जाए, सही तरीके से संभाल के रखा जाए, तो इनके प्रयोग से अधिक से अधिक आवश्यकता एवं लक्ष्यों की पूर्ति की जा सकती है। ज़्यादा से ज़्यादा समय तक चलेगा भी और अधिक से अधिक इससे हम काम भी ले सकते हैं। संसाधनों के प्रबंधन की आवश्यकता निम्नलिखित कारणों से होती है। पहला तो है कि सभी संसाधन सीमित होते हैं, इसलिए इन्हें बचाकर खर्च करना चाहिए, इन्हें व्यर्थ नहीं करना चाहिए। दूसरा है, सभी को संसाधन उचित मात्रा में उपलब्ध रहे, इस कारण से भी इसे हमें सीमित तरीके से यूज करना चाहिए। जनसंख्या वृद्धि के कारण संसाधनों में निरंतर कमी आ रही है। जिस प्रकार से जनसंख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है तो संसाधन का भी उपयोग ज़्यादा हो रहा है और इसमें कमी आ रही है। चौथा पॉइंट है, संसाधनों की दीर्घकालिक उपलब्धता बनी रहे। ज़्यादा लंबे समय तक यदि हमें संसाधन को बचा के रखना है तो उसको सही तरीके से प्रबंधन करना जरूरी है। इसके अलावा पर्यावरणीय क्षति को कम किया जा सके, पर्यावरण के क्षति को रोकने के लिए भी हमें संसाधन का प्रबंधन करना काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है।